हम बात कर रहे हैं RVNL की आज के दिन की बात करें तो इस टॉक में हमको 2% के उपर की गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिलिए इससे पहले वीडियो में हमने डिसकस किया था कि इस टॉक इस बॉंस बैक के साथ 300 टक के तारगेट दिखा सकता है 300 का लेवल इसका तगडा resistance रहने वाला है और हम देख सकते हैं इस टॉक ने उसी के आसपास से हमको गिरावट दिखाता हुआ नजर आ रहा है उसी के आसपास से टॉक ने rejection लेकर हमको गिरावट दिखाई है इस गिरावट के साथ एक तगड़े support इसका काम करने वाला था 280 का लेवल जिसको ह ब्रेक आट करता है तो फिर बड़ी तेजी दिखा सकता है इसका तगड़ा resistance बनने वाला है इस टॉक ने 280 के लेवल को ब्रेक आट किया तेजी दिखाई और जब rejection ले आए तो हम देख सकते 280 के लेवल को नीचे की और breakdown कर चुका है और breakdown के बाद जो इसका इससे पहले resistance नहीं आता है इस टॉक 270 के ऊपर sustain होता है 270 के ऊपर sustain होता है तो वह इसे condition में RVNL और तेजी दिखा सकता है 270 के level को breakdown कर गया तो 260 और तगड़े support के तोर पर काम करेगा यह जो इसका low है 244 का level जब तक इसके ऊपर है तब तक RVNL में upside के chance बने हुए है अब अगर इस टॉक बा इस किया था 280 का level तगड़ा resistance रहने वाला है इस वक्त fresh buying को avoid करके चलना ठीक रहेगा अलाके breakout के chance बने हुए चार्ट पैटन के according breakout हो सकता है क्यूंकि हम देख सकते इस टॉक एक trend line पर काम करता नजर आ रहा है जम के बाद इस टॉक support ले रहा है support कर लेकर bounce back हो रहा है तो आप करके उपर sustain हो जाता है stock तो अगला target 290 इसको breakout करने का 294 300 का level जहां से stock ने rejection लिया इसका तगड़ा resistance रहने वाला है 294 से 300 के between थोड़ा सा fresh buying को avoid करके चले जैसी 300 के breakout को level को breakout करेगा उसके बड़े target RVNL दिखा सकता है फिर 320 और 330 तक के target RVNL में आमको देखने के लिए मिल सकते हैं अगर आप teammate account open करना जाते हो तो description में दी गई लिंक से कर सकते हो video education purpose के लिए कोई buy sell या hold की सला नहीं है